Hello friends, स्वागत है आप सभी का Dileep Tailors and boutique में। आज हम लोग डिस्कस करेंगे ब्लाउज बनाने के लिए जो चार्ट हम यूज करते हैं। ब्लाउज का सभी नाप का एक बेसिक चार्ट देने वाला हूं। ओनली चेस्ट साइज आपको पता होना चाहिए, बाकी ये पूरे मेजरमेंट्स आप निकाल सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने ये एक चार्ट रखा हुआ है। इस चार्ट को मैं कंप्लीट आप लोगों को समझाऊंगा और पापा आपको वहां पर पूरा गाइड करते जाएंगे कि इन मेजरमेंट्स को लेते कैसे हैं, आपको अप्लाई कैसे करना है। तो एक वहां से सूट होगा और एक यहाँ से, दोनों चीजें मैं एकदम क्लियर कट आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। फ्रेम बाय फ्रेम आपको सब चीजें समझ में आएंगी। तो चलिए यहाँ पर बात करते हैं हम इस चार्ट के बारे में। देखो यहाँ पर I hope आप लोग को ये चीज एकदम क्लियर दिख रहा होगा। अगर नहीं दिख रहा है तो एक चार्ट हमारे पास ये है, सेम चार्ट है लेकिन ये जूम क्वालिटी में है, ठीक है। तो पहले इसको मैं क्लियर करता हूं। देखो आपको क्या चाहिए, ओनली चेस्ट का साइज चाहिए। आपका जो चेस्ट का साइज है वो क्या है, मान लो ये है 28, है ना, 28 आपका अगर चेस्ट का साइज है तो उस कंडीशन में आपके ब्लाउज की लंबाई कितनी होनी चाहिए, ये होनी चाहिए पौने तेरह इंच। ये देखो पौने तेरह इंच मैंने क्यों कहा, क्योंकि हो सकता है कि किसी को लंबाई कम पसंद है, किसी को ज्यादा पसंद है, तो वो चीजें अलग मैटर करती हैं, है ना। ये ऑन एन एवरेज लंबाई है जो आपकी पौने तेरह साढ़े बारह के आसपास आती है। इस ब्लाउज में तैयार शोल्डर कितना आएगा, देखो जैसे हमने लंबाई की बात की तो लंबाई हम हमेशा किधर से नापते हैं, पीछे से नापते हैं। शोल्डर भी हम पीछे से ही नापेंगे, तो इसमें आपका शोल्डर आएगा 9 इंच का, ठीक है, 9 इंच ये शोल्डर आएगा। हालांकि जो हम ब्लाउज नाप के लिए यूज कर रहे हैं वो 36 का है, तो थोड़ा बहुत मेजरमेंट इधर उधर हो सकता है, उसको आप गौर ना करें। नापने के तरीके को गौर करें, पुराने ब्लाउज में किस प्रकार से शोल्डर को नापा जाता है। अब बात करेंगे पीछे गले के बारे में। ऑन एन एवरेज पीछे का गला 28 इंच चेस्ट में 8.5 इंच का होता है, ठीक। अब यहां पर एक चीज नोटिस करना, पीछे का गला हम जिस तरह से नापते हैं, अगर आप वैसा ही नापते हैं तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अगर आप बिल्कुल सीधा नापते हैं, है ना, पीछे के गले को, तो कटिंग करते वक्त भी उसको सीधा नापना चाहिए। कैसे करते हैं वो मैं आगे बताऊंगा। जो लोग कटोरी ब्लाउज बनाते हैं, क्योंकि आमतौर पर कटोरी ब्लाउज बहुत ज्यादा चलता है, तो 28 इंच चेस्ट में 4.5 इंच की कटोरी लगती है, ये चीज ध्यान रखना। और सबसे इंपॉर्टेंट जो मेजरमेंट होता है वो कौन सा मेजरमेंट होता है, ये होता है डॉट पॉइंट का। तो 28 इंच चेस्ट में आमतौर पर जो डॉट पॉइंट आता है वो आता है 9.25 इंच का। अब एक और इंपॉर्टेंट मेजरमेंट, वो मेजरमेंट कौन सा होगा, आर्म होल की गोलाई का। तो 28 इंच चेस्ट में आमतौर पर जो आर्म होल की गोलाई आती है वो आती है 13.5 इंच की। एक मेजरमेंट यहां पर मैं आप लोग को और गाइड करूंगा। ये जो आपको 13.5 इंच मिलेगा ये 4.5 इंच सीधा निशान लगाने के बाद मिलेगा, ठीक है। 4.5 इंच सीधा निशान लगाओगे 13.5 इंच की गोलाई आपको मिल जाएगी। सेम एज it is अगर आपका 30 इंच का चेस्ट साइज है, आप इसका पूरा स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, पूरा आप नोट करके भी रख सकते हैं। 32 इंच चेस्ट है, ये वाला फॉलो करोगे, 32 इंच में 13 इंच की लंबाई बैठती है, शोल्डर 9.25 रहता है, पीछे का गला आमतौर पर 9.5 इंच रहता है, कटोरी साइज लगती है 5 इंच की, डॉट का जो पॉइंट आता है 9.75 इंच आता है, आर्म होल जो गोलाई आती है वो 15 इंच आती है। इसको लेने के लिए आपको यहाँ पर 5 इंच का निशान सीधा लेना पड़ेगा आर्म होल गोलाई का, ठीक है। अब उसी तरह से 34 का, और उसी तरह से 36 का। अब हमारे पास जो ब्लाउज है वो 36 का है, इस चीज को थोड़ा गौर करना, ठीक। 36 इंच का चेस्ट है, आपको खाली चेस्ट साइज पता है ब्लाउज बनाने के लिए, तो उसमें आमतौर पर लंबाई कितनी रखी जाती है, 14 इंच की, ठीक है। शोल्डर पुराने ब्लाउज के नाप पर कितना मिलता है आमतौर पर, 9.5 इंच। अब कुछ ऐसी बातें बता रहा हूं जिसको ध्यान से सुनिए, जो लोग पूरा ध्यान से नहीं सुनेंगे ना वो लोग क्या बोलेंगे, सर आप गलत बता रहे हो, ये गलत टेक्निक है, ऐसा नहीं किया जाता। तो ध्यान से सुनो क्या सही है क्या गलत सब बता रहा हूं। लंबाई 14 इंच क्लियर समझ में आ गया, सामने पीछे पल्ला दोनों 14 इंच रहेगा। शोल्डर पुराने ब्लाउज में 9.5 इंच आपको कब मिलेगा, जब आपका पीछे का गला 10 इंच हो तब मिलेगा कितना, 9.5 इंच। मान लो कि आपका जो पीछे का गला है वो कितना है, 4 इंच है, आपने बना दिया बोट गला, बोट नेक बना दिए, है ना, तो उस कंडीशन में यही शोल्डर आपके बढ़ के 14, 13.5 इस तरह से आ सकते हैं। यहां पर मैं किस चीज की बात कर रहा हूं, यहां पर मैं बात कर रहा हूं जब आपका गला 10 इंच डीप होगा तब पुराने ब्लाउज में शोल्डर 9.5 आएगा या 9.5 इंच रख के आपको शोल्डर की कटिंग करनी। एक बात और मैं आपको बता दूं, ये जो मेजरमेंट्स मैं बता रहा हूं ये पुराने ब्लाउज का नाप है। कहने का मतलब जैसे कि आप 36 इंच चेस्ट के ब्लाउज बना रहे हैं तो 14 इंच की लंबाई जब आप कटिंग करेंगे 1 इंच मार्जिन ऐड करना होगा लंबाई में, शोल्डर में 1 इंच का मार्जिन आपको ऐड करना पड़ेगा। इसीलिए मैंने बोला कि ये पुराने ब्लाउज का नाप है। कटोरी साइज कितनी लगती है, 5.5 इंच की 36 में आमतौर पर। अब इसमें भी लोग बोलेंगे कि सर जरूरी तो नहीं है 36 में 5.5 की कटोरी लगेगी। तो एक चीज मैं आपको क्लियर कर दूं कि जब आप मान लो कि 100 ब्लाउज बनाते हैं तो 100 में से 90% मतलब कि 90 ब्लाउजों में 5.5 की कटोरी लगेगी 36 साइज में। अब बच गए वो 10, उसमें कम ज्यादा होता है कटोरी का साइज। ये चीज मैं भी मानता हूं कि आर्महोल के साइज भी सबके कम ज्यादा रहते हैं, कटोरी का साइज भी, लेकिन आमतौर पर 100 में से 90 ऑन एन एवरेज ये चार्ट आपका बैठेगा, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी, ठीक है। डॉट पॉइंट 36 इंच चेस्ट में 10.25 इंच का और आर्म होल 16 इंच बैठता है, एकदम क्लियर कट नॉलेज है। अब बाकी जैसे 38 का है, 40 का है, 42 है, 44 है, प्रॉपर स्क्रीनशॉट ले लो। मैं स्क्रीन से गायब हूं, जिन जिन लोगों को स्क्रीनशॉट लेना है ले सकते हैं। और उसके बाद हम कुछ चीजें यहां पर आगे बढ़ते हैं। जैसे हमने अभी तक देखा वो क्या था, मेजरमेंट कैसे लेना है या कितना कितना होता है उसके बारे में। अभी ब्लाउज को करते हैं साइड। अब यहां पर हम बात करेंगे कि इन मेजरमेंट्स को अप्लाई कैसे करना है। देखो आपने स्क्रीनशॉट ले लिया, ब्लाउज को करते हैं साइड। अब यहां पर बात करेंगे किस चीज की, हम अब बात करेंगे कि जब आप कटिंग करेंगे तो उन मेजरमेंट्स को अप्लाई कैसे करेंगे। सबसे पहले आपको लेना है एक सीधा निशान, एक एक करके बता रहा हूं ये जो पूरे मेजरमेंट्स हैं कैसे अप्लाई होंगे और कैसे आपके एक ब्लाउज की कटिंग होती है, ठीक है। सबसे पहले सीधा निशान लेंगे, लंबाई लेंगे। जैसे मान लो हम 36 इंच चेस्ट का बना रहे हैं, ठीक है, लंबाई हमको 14 चाहिए तो कितना निशान लेंगे, 15 इंच का निशान लेंगे। और 15 इंच का निशान दो जगह लेना और सीधा इसको इस तरह से मिला देना है।
एकदम क्लियर है, आपको समझ में आ रहा है? ये इस तरह से सीधा मिला देना है। अब यहीं पर हम निशान लेंगे किसका, शोल्डर का। तो जैसे आपने देखा शोल्डर इसमें कितना है, साढ़े नौ, लेकिन कब के कंडीशन में, जब आपको पीछे गला दस इंच बनाना है तो। एक बात का हमेशा ध्यान रखना, जब भी आप सामने गला नॉर्मल नेक रखते हैं, नॉर्मल मतलब साढ़े छह सात इंच का जो नॉर्मल गला चलता है वो, तो उस कंडीशन में हमेशा शोल्डर जो है वो डिपेंड करता है किसके ऊपर, पीछे गले के ऊपर। तो आपका जो पीछे का गला है वो दस इंच है, मान लो दस है, साढ़े दस है, ग्यारह है, तो उस कंडीशन में साढ़े नौ तैयार शोल्डर चाहिए। तो आप क्या करेंगे, साढ़े दस इंच का निशान लेंगे। साढ़े दस का हाफ कितना होता है, सवा पांच। तो यहाँ पर सवा पांच का मार्क करेंगे, केवल ऊपर नहीं नीचे भी जाके करेंगे, ये इस टाइप से। और उसके बाद जो है हम आगे बढ़ जाएंगे, ये निशान सीधा नीचे लेकर के जाएंगे। अब जैसे मैंने कहा कि छत्तीस इंच चेस्ट है, तो यहां पर आपको आर्महोल का जो निशान लेना है वो कितने पर लेना है, साढ़े पांच पर लेना है। एकदम क्लियर होना चाहिए, साढ़े पांच इंच पर लेंगे तो साढ़े पांच पे लेने के बाद इसको सीधा आपको आगे बढ़ाना है। और उसके बाद दो चीजें होती हैं, एक तो गला। तो जब भी आप इस तरह के डीप गले बनाएंगे, ये सभी क्या हैं, डीप गले हैं, तो उस कंडीशन में डीप गलों में हमको क्या करना होता है, हमें यहां पर 2.25 मतलब कि सवा दो इंच गला लेना है जब आपको नॉर्मल पाइपिंग वाले गले बनाने हैं, ठीक है। सवा दो इंच का हम गला लेंगे, बाकी जो बचा वो हमारा क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा शोल्डर की पट्टी। अब उसके बाद जैसे कि चार्ट में है, शोल्डर के जस्ट बाद पीछे का गला, तो सवा दो इंच चौड़ाई लेने के बाद जैसे छत्तीस इंच चेस्ट में दस इंच का आपको गला लेना है, साढ़े दस लेना है, ग्यारह भी लेना है, तो यही फॉर्मूला लेगा, सीधा सीधा गले का निशान आप ले लेंगे, ठीक है। गला निशान लेने के बाद गले का जो मार्किंग है, जो गले का ड्राइंग है, वो आप दे देना, चाहे वो गोल गला बनाओ, चाहे पान गला बनाओ, चाहे मटका गला बनाओ, वट एवर यू वांट, ठीक, उससे कोई दिक्कत नहीं है। अब ये वाला निशान हम इस प्रकार से ले लेंगे। कटोरी मैं अभी नहीं समझा रहा हूं क्योंकि कटोरी जो है मैंने लगातार बहुत सारे कटोरी ब्लाउज के वीडियोस दिए हैं, सैकड़ों वीडियोस हमारे youtube channel पर कटोरी ब्लाउज कटिंग से रिलेटेड पड़ी हुई हैं, तो वो आप जा करके देखिए। ये हो गया आपका क्या, पीछे का गला। अब इसमें बेसिक जो चीज होती है वो क्या होती है, चेस्ट और कमर। तो इन दोनों मेजरमेंट्स को लेना है। आपको पता है पुराने ब्लाउज के नाप पर चेस्ट कितना है, 36, चौथा हिस्सा कितना होगा, चौथा हिस्सा आपका हो जाएगा 9 इंच, और आपको प्रॉपर डेढ़ इंच का मार्जिन दे देना है। चूंकि ये पुराने ब्लाउज का नाप है तो आपको किसी भी तरह से बॉडी मेजरमेंट की लूजिंग देने की आवश्यकता नहीं है। 36 इंच चेस्ट में आमतौर पर कमर कितना बैठता है, 30-31 इंच का बैठता है, तो उस हिसाब से कमर का निशान हम ले लेंगे। स्टैंडर्ड जो कमर और चेस्ट का जो डिफरेंस होता है स्टैंडर्ड साइजों में कितना होता है, या तो 5 इंच होगा या तो 6 इंच होगा, यही दोनों रहते हैं। उससे कम ज्यादा है तो समझ जाओ कि उनका जो बॉडी फिगर है वो थोड़ा सा अलग टाइप का है, तो उनके फिर आर्महोल में भी चेंजेस आ सकते हैं और डॉट पॉइंट कटोरी वगैरह में भी चेंजेस आ सकते हैं। ये चीज आपको समझ में आ गया। अब मैं आपको कुछ और चीजें बताता हूं, ठीक है। वो क्या क्या रहेगा, ये आपका पीछे का पल्ला रेडी है, क्या घुमाना है, बस आर्महोल की गोलाई घुमानी। गोलाई घुमाने के लिए पहली गोलाई जो है, पहले निशान जो लगता है वो 1 इंच की दूरी से, जो कि सामने पल्ले का होता है, और पीछे पल्ले का पौने दो इंच की दूरी से। उससे पहले हम आर्महोल और शोल्डर को थोड़ा सा डाउन करते हैं, ये चीज आपको ध्यान रखना है, ठीक है, डीप गलों में।
आर्महोल को भी थोड़ा डाउन करेंगे, शोल्डर को भी डाउन करेंगे, और डाउन करने के बाद ही गले को मेजर किया जाता है, नहीं तो फिर गला आपका क्या होगा, आधा इंच छोटा पड़ेगा। तो इस चीज को ध्यान रखना, बहुत बेसिक नॉलेज है, क्योंकि चूंकि आज का विषय हमारा वो नहीं है तो उस चीज को मैं नहीं बता रहा हूँ। एक इंच से पहली गोलाई घूमेगी और पौने दो इंच से दूसरी गोलाई घूमेगी, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको इसको घुमा लेना है। ये देखिए ऐसे। अब हम क्या करते हैं, जैसे ये पीछे का पल्ला हमारा रेडी हो गया, आर्म होल शेप थोड़ा नीचे से आपको डाउन करके लेना है। जैसे ही आपका बैक पार्ट रेडी होता है, है ना, तो हम बैक को क्या करते हैं, कॉपी करते हैं और कॉपी करके हम फ्रंट बनाते हैं। हम इसको कॉपी नहीं करते, हम इसको पलटा लेते हैं। फ्रंट में क्या क्या होता है उसको मैं बताता हूँ। देखो ये पेपर है, इसको हमने पलटा लिया। बेसिक जो निशान है उसको हम फटाफट लगाते हैं, जैसे लंबाई का हो गया, चेस्ट कमर का हो गया, उसको हम फटाफट लगा लेते हैं और उसके बाद आगे बढ़ेंगे। तो उसमें मैं आपको क्या समझाना चाहता हूं, एक तो ये डॉट का पॉइंट, दूसरा कटोरी, ये दो चीजें हैं जो आपको ध्यान रखनी है अगर आप कटोरी ब्लाउज बना रहे हैं तो, नहीं तो फिर डॉट पॉइंट से ही मतलब रहता है, बाकी चीजों से मतलब नहीं रहता। देखो एक चीज का ध्यान रखना, ये जो डॉट पॉइंट का मेथड है ये कटोरी ब्लाउज में भी फिट होता है, लेकिन कब फिट होता है, ओनली लेंथ में, मतलब कि डॉट की लेंथ में फिट होता है। और डॉट की एक क्या होती है, विथ होती है, मतलब डॉट की जो है वो चौड़ाई भी होती है। तो चौड़ाई किसमें किसमें काम आएगा, प्रिंसेस कट में काम आएगा, मद्रास कट में काम आएगा, फोर डॉट में, सिंगल डॉट में, सब में काम आएगा, केवल किसको छोड़ के, कटोरी ब्लाउज को छोड़ के। तो कटोरी में फिर ये मेजरमेंट जो है वो अलग से अप्लाई होता है, कटोरी का साइज, क्योंकि वहां पर हम क्या लेते हैं, कटोरी का सेंटर लेते हैं। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है विशेष तौर पे, और बहुत डिटेल से मैं इसलिए बता रहा हूं ताकि आपको किसी भी तरह का कंफ्यूजन ना हो। उसके बाद भी अगर मान लो आपको लगता है कि कुछ चीजें मिस्टेक हो गई है या कुछ गलत बता दिया या आपको कुछ समझ नहीं आया, आप बेझिझक कमेंट्स कर सकते हैं। मैं आप सभी के जो डाउट्स हैं उन सभी डाउट्स को लेकर के और वीडियोस बनाऊंगा। देखो इसमें किसी भी तरह से कोई कंफ्यूज होने वाली बात नहीं है, मैंने जितना आपको कोशिश किया क्लियर करने की, आई होप आपको समझ में आया होगा। ठीक, सामने का जो गला है वो हम ड्रॉ कर लेते हैं। आमतौर पर फ्रंट नेक कितना होता है, सात इंच का या छह इंच का। फ्रंट आपका नॉर्मल है छह से सात इंच, तभी ये आपका शोल्डर और ये पीछे गले का कनेक्शन बैठेगा। ठीक है, फ्रंट नॉर्मल रहेगा तब पीछे गले के हिसाब से शोल्डर लिया जाता है। उसके लिए भी मैंने अलग से चार्ट दिया है कि गले के ऊपर ही सारी चीजें डिपेंड करती है। अब जैसे मैंने कहा डॉट का पॉइंट 36 इंच चेस्ट बना रहे हैं, कितने पर डॉट पॉइंट आना चाहिए, सवा दस पे। तो सवा दस तो आपका रेडी नाप है, आपको कितने पे निशान लगाना है, पौने ग्यारह पर। पौने ग्यारह पर इस तरह से निशान लगाएंगे। और चूंकि हम बना रहे हैं कटोरी का ब्लाउज, तो यहाँ पर एक निशान जो इंपॉर्टेंट होता है वो क्या होता है, बेल्ट का। तो आप आजकल टोटल क्या हो गया, बेल्ट अपने हिसाब से रखवाते हैं कस्टमर, तो ढाई इंच चौड़ा हम यहाँ पर नॉर्मली ले रहे हैं। अगर आपके कस्टमर आपको कहते हैं तीन इंच बना दो, दो इंच बना दो, तो आप उतना भी बना सकते हैं। ध्यान रखना जितना चौड़ा आप यहाँ पर लेंगे उतना चौड़ा ही बेल्ट आपको प्राप्त होगा। वो अलग से जो मार्जिन लेते हैं वो अलग कंडीशन होती है। ठीक, तो ये निशान इस प्रकार से लेने के बाद हम यहाँ पर क्या करेंगे, कटोरी का साइज यहीं पर लिया जाता है। छत्तीस इंच चेस्ट, आमतौर पर जैसे मैंने कहा साढ़े पांच इंच की कटोरी लगती है, तो आपको यहाँ पर निशान डायरेक्ट साढ़े पांच का ही लेना है, ठीक। साढ़े पांच इंच का निशान लेंगे और उसके बाद साढ़े पांच का सेंटर लिया जाता है। तो ये इस तरह से निशान लगाने के बाद इसको सीधा मिलाएंगे और यहाँ पर हम निशान लेते हैं सेंटर का। तो ये सेंटर आपका कितना आएगा, साढ़े पांच का, पौने तीन। साढ़े पांच को दो से डिवाइड करोगे तो इसका सेंटर कितना मिलता है, पौने तीन। पौने तीन को कैसे लिखते हैं, टू पॉइंट सेवन फाइव, ठीक। अब उसके बाद ये जो आपका शोल्डर से निशान आया था पौने ग्यारह का, वो उस पौने तीन पर जाके मिल जाएगा। तो कटोरी ब्लाउज में इस तरह से डॉट पॉइंट लेते हैं, प्रिंसेस कट वगैरह में कैसे लेते हैं वो मैंने ऑलरेडी बता रखे हैं, खाली समझाने के लिए कि इन मेजरमेंट्स को अप्लाई कैसे करते हैं कटोरी का और डॉट पॉइंट का मैंने ये क्लियर करने की कोशिश की है और I hope आप लोग को चीज़ें समझ में आ गई। एक बार फिर बोल रहा हूँ, जिन जिन लोगों को स्क्रीनशॉट लेना है ले सकते हो। और इस वीडियो को बनाने में पापा ने काफ़ी मदद की और बहुत ज़्यादा मैं कोशिश करता हूँ कि आजकल पापा को सामने लेके आया जाए, क्योंकि बहुत ज़्यादा इनके पास एक्सपीरियंस है। और ये जो चार्ट है ना, जब मैं सिलाई सीख रहा था, मतलब कटिंग पे ज़्यादातर फोकस कर रहा था, तो ये चार्ट इन्होंने मेरे को बना के दिया हुआ था कि इस तरह से इन मेजरमेंट्स पे बैठता है। तो मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ भी इसको शेयर किया जाए। वीडियो कैसा लगा ये जरूर से कमेंट करके बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक करें, शेयर करें और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। बाकी मैं Rajan आपसे फिर मुलाकात करता हूँ किसी नए वीडियो में नए topic के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।